हेलो स्टुडेट पिछβे लेक्षय जयन में हम लोगों ने पयारामीश्य में रिप्रोड02क्शन टॉपिक डिसकस किया था तो रिप्रोड़क्शन जो हो रहा था वो फौरे सटोनली या या दो भागो में बठ जा रही थी और sexually यानि लैंगिक विधी से जो reproduction होता है वो किसके द्वारा होता है? Conjugation के द्वारा यानि सायुगमन के द्वारा होता है इसके इलावा भी पैरामीशियम में हमें कई तरह से reproduction देखने को मिलते हैं जैसे साइटोगैमी, आटोगैमी, हेमी मिक्सिस, इंडो मिक्सिस इसके द्वारा भी ये reproduction दिखा करते हैं देखने को मिलता है तो जो एसेक्श्वल विधी से जो reproduction हो रहा था वो किसके द्वारा हो रहा था? बाइनरी फिजन यानि पैरामीशियम जो है, एमाइटॉटिकली दो भागों में विभाजित हो जा रहा था तो जो बाइनरी फिजन हो रहा था, वो अनुकूल परिस्थितियों में हो रहा था यानि फेवरेबिल कंडिशन में हो रहा था और लैंगिक विधी से जो रिपोड़क्शन कर रहे हैं, यानि जो कंड्यूगेशन लैंगिक विधी से जो पैरामीशियम रिपोड्यूस कर रहे हैं, वो किसके द्वारा करते हैं, तो कंड्यूगेशन के द्वारा जो रिपोड़क्शन हो रहा है, वो प्रतिकूल यहानि ऐस्थाई मिलन हैं जिनमें दोनों कन्जूगेंट के बीद्छ झे है उनके जनेटिक मेत्पीर्यल गा एक्सचेंजी होता है अधना प्रदान होता है उसकें कली होना न आ किन परिस उत्थीतिंटियों में होता है तो कंजुगेशन जो है वो प्रतिकूल परिस्थितियों में यानि फूड की कमी हो जाए तो उस तब ये कंजुगेशन विधी से पैरामीश्यम रिपोड्यूस करते हैं और क्यों होता है क्योंकि जब कई बार बैनरी फिजन से विभाजित होते होते दुविखंडन होते होते इनकी बॉड़ी जो है इनकी पावर जो है विगर पावर जो है वो काम हो जाती है और एक समय ऐसा आता है कि जब वो बैनरी फिजन यानि दुविभाजन नहीं कर पाते और पेरामीशयम मर जाता है तो इनकी जो विगर पावर है इनकी जो शक्ती है उसको पुना प्राप्त करने के लिए ये कंजुगेशन विधी से रिपोड़क्शन फिर इसमें होता है तो विगर पावर को पुना प्राप्त करने के लिए ये कंजुगेशन विधी से रिपोड अग्तिविटीस है उनको कंट्रोल करता है तो जब बाएंडी फिजन से लगातार विभाजित होते जाते हैं तो मेहानिकलेस नस्ठ hoने से इनकी जो मेटाबॉलिक काक्टिविटी उनको कंट्रोल नहीं कर पाता है तो वह कंजूगेशन में विधी से रिपोडक्शन करते हैं जिससे नया मैक्रोनुकलेस बन जाता है जो इनकी मेटाबॉलिक अक्टिविटी को कंट्रोल करता है तो जेनेटिक जो हेरिडिटी के लिए और विगर पावर प्राप्त करने के लिए और प्रतिकूल परिस्थितियों में ये कंजुगेशन दिखाते हैं तो आज हम लोग डिस प्रतिकूल परिस्थितियों में और इनकी विगर पावर यानि जो इनकी जो शक्ति है वो खतम हो जाती है तो उने पुनभ राप्त करने के लिए ये कंजुगेशन विधी से रिपोडुक्शन करते हैं कंजुगेशन में क्या होता है कि कंजुगेशन में दो jो different mates type के पैरा में एक्सचेंज हो जाता है तो कंजुगेशन में जो डिफरेंट यानि अलग-अलग मेटिंग टाइप के पैरामीशियम आपस में आके मिलते हैं तो पैरामीशियम जो है वो मौर्फोलोजिकली मेल और फीमेल में डिफरेंशियट नहीं होता है देखने में ये मेल और फीमेल मौर्फोलोजिकली हमें नहीं पता चल पाएगा तो ये किस टाइप के होते हैं आईसो गैमस टाइप के होते हैं तो डिफरेंट मेटिंग टाइप के जन्तु जहे हैं आपस में वो मिलते हैं तो कंजुगेशन में क्या हो रहा है कंजुगेशन एक ही जाती के किन्तु अलग अलग प्रकार के मेटिंग टाइप के जीवों के बीच क्या है अस्थाई मिलन की प्रकिरिया है यानि तंप्रेरी मिलन की वह प्रकिरिया है जिसमें इनके जो नुकलियस है यानि केंदरक पदार्थ है इनका आपस में एक्सचेंज होता है अब कंजुगेशन के लिए जो तया परामीशैन यानि प्रिकंजूगेंट आपस में आके अपने ओरल ग्रूप से घ्रें ओरल ग्रूप के जो सरफिस हैं उन से चपठ जाते हैं और इन के बीच जब दो आपसमे चपच चाहिए औरल ग्रूप यानी ओरल गूरूप कहा हो ती इन के मुखतल पे जो माूथ है यान तो जब दोनों परमेशम आके अपने औरल ग्रोफ से चपक गया तो बीच की जो पहली किल है वह नस्ट हो जाती जिससे दोनों का साइटो प्लांट जो है वह आपस में मिल जाता है यानि बीच में क्या हो जाती एक अपने ट्यूब बन जाती है तो और इस जो कंजूगेंट बन जाती और यह परमेशम क्या कहलाते हैं दोनों जो आपस में सटे रहते हैं अब इनको कंजूगेंट बोलेंगे जब तयार होंगे सटने के लिए यानि मैचोर मैचोर डिफरेंट मेटिंग टाइप अलग-अलग मेटिंग टाइप के जनतू जो है आपस मिलेंगे तो क्या हो गएं तो कंजूगेंट के लिए तयार अपने मुख तल से यानि कंजूगेशन के लिए तयार पैरामीशम है वह अपने ओरल ग्रूप से एक दूसरे से चिपक जाते हैं और इनके बीच की जो पैलेकिल है वह नस्ट हो जाती है डिसल्व हो जाएगी जिससे करेंगे कंजूगेंट यानि इन फिदाश्म को क्या कहेंगे कंजूगेंट कहेंगे अब प्रते कंजूगेंट में उकल नस्ट हो जाता है आपको पता है कि अई दो बार विभाजित हो रहा है तो जब दो बार बट रहा है तो कितने बनेंगे दो दूसरी बार जब बटे गा तो इनसे 4 macronucleus, बन जाएंगे, तो macronucleus तो नस्ट हो गया, macronucleus बचा, macronucleus दो बार विभाजित हुआ, तो first बार जब division हुआ, तो 1-2 बने, दूसरी बार division हुआ, तो 2-1 बनेंगे, यानि 4 macronucleus बन जाएंगे, तो जिससे क्या होता है, दो बार विभाजित होता है Microента 4 जिससे चार Neukleus बन जाते है अब इन जोो नए बने चार Neukleus है इन में से तीन जो है वो evaluate हो जाते है Macronore Neukleus तो पहले Gest हो गया MicroVerne Leis बचा था Micro scriptures दो बार विभाजित हुआ जिससे कि चार नए Micro enthalpyleUS बन गयाए उन में से 3 क्या होंगे वो नस्ट हो जाता है तो कितना बच्च एक बच्चा बच्चा हुआ जो एक drone nucleus हो असमान रूप से यहनी unequal दो भागों में विभाजित हो जाता है तो वो असमान रूप से drone nucleus दो भागों बढ़ गए यानि एक छोटा और एक बड़ा बढ़ जाता है इस प्रकार बना छोटा जो छोटा वाला है उसे हम क्या बोलेंगे माइगरेटरी मेल प्रो नुकलियस दो भागों बटा माइगरेटरी मिल्स मोटाइल होगा छोटा वाला और जो बड़ा होगा वो कैसा होगा इस्टेशनरी होगा इस्टेशनरी होगा इस्टेशनरी फीमेल प्रो नुकलियस क्यालाता है यानि वो था चोटा माइगरेटरी मोटाइल clear sunshine नहीं ऑगग यह दो भागों बटा雏गा एक कंजुगेंट का मेल प्रोनुकली दोनों में दो भागों में बटा तो एक कंजुगेंट का जो प्रोनुकली यानि मेल जो प्रोनुकली है यानि माइग्रेटरी मेल प्रोनुकली दूसरे जन्तू में पहुँचकर दूसरे वाले कंजुगेंट में पहुँचकर फीमेल इस था सब्सक्रेद करने को साथ में इसनक कर लिए एक बन गया मैं जाइगोट नुक्ले अर यह दो दोनो जो हो जाते हैं और जब हो जाएंगे तब से क्या बोलेंगे एक्स-डूगेंट यानि जब तयार होंगे में प्रिगेंगे प्रिकंजूगेंट जब आपस में सट जाएंगे तब इसे क्या कहेंगे? कॉन्जूगेंट और जब इनका नुकलेस मैटीरियल जो है वो एक्सचेंज कर लेंगे उसके बाद वो अलग-अलग हो जाएंगे यानि जाईगोट नुकली जब बन जाएगा तो अलग-अलग हो जाएंगे अलग-अलग जब होलेंगे तो इसे क्या बोलेंगे X-conjugend तो ये अलग-अलग हो जाते हैं प्रतिक X-conjugend के nucleus जो fuse करके बना था उनका nucleus या जाइगोट nucleus जिसे कहते हैं वो तीन बार विभाजित होता है तो एक बार विभाजित हुआ तो एक से दो बना दूसरी बार division हुआ तो दो से चार बनें और तीसरी बार जब division होगा तो चार से आठ nucleus बन जाएंगे तो तीन बार विभाजित होता है जिससे क्या बनेंगे आठ nucleus बन जाते हैं इन में से आठ बन गए अब इन में से चार्ज हैं वो बड़े होते हैं यानि मेगा नुकलेस बन जाते हैं, और चार जो हैं वो छोटे होते हैं, और उन्हें माइक्रो नुकलेस बन जाते हैं, यानि आठ में से दो भागों में बढ़ जाते हैं, चार बड़े हो जाते हैं, और चार छोटे हो जाते हैं, अब जो चार छोटे वाले हैं, माइक्रो जो बने है उन में से तीन थो नज्स्ट हो जाएँगे तो कितना बचला एक बचला 1967ग और चैम मेगा न्यूकलस बचलाई 4 river वचलाई ऑद या मिदेटी इनदार 5 बचलनली बचलाई तो प्रतीक इकस कंजुगेट में में बचलाई एक दो बार विभाजित हो जाती है फल सरूप एक एकस कंजुगेंट से चार डाटर पैरा मीशयम बनते हैं एक बार विभाजन हुआ तो एक से दो यानि जो तीन तो नस्थ हो गए एक बचा माइक्रो निकलियस एक माइक्रो निकलियस जो बचा वह जब डिवीजन हो रहा है तो सथ प्रफित एक को माइक्रो निकलियस और एक एक मैंडिवाइड हो जाते हैं तो इसके साथ एक लगक्रो निकलियस एक-ेक में चले जाते हैं तो इस तरह जो प्रतेक एक एकस कंजूगेंट से चार्ज है वो डार्टर पैरामीशियम बन जाते हैं अब इनको हम फीगर से समझा दें तो आपको क्लियर हो जाएगा ताइप के पैरामीशियम इस मॉर्फोलाजीडर इस नहीं देखने को मिलेगा लेकिन डिफरेंट मेटिंग टाइप के जन्तू आपस में आके मिलेंगे यह मैक्रो नुपलेस हो गया और। जो छोटा वाला है वह माइक्रो नुपलेस हो गया झाल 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 झाल